हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TCS MockVita 2 2020 की सेकंड प्रॉब्लम के बारे में। पहली प्रॉब्लम हमने डिस्कस कर ली थी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में है, जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं उस वीडियो को। और TCS MockVita 1 की भी हमने सारी प्रॉब्लम के बारे में डिस्कशन करा हुआ है पूरी कंप्लीटली, तो उसकी सीरीज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में मैंने दिया हुआ है, उसको भी जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं प्रॉब्लम हमसे क्या बोल रही है, उसको हम अप्रोच कैसे करेंगे और लास्ट में हम प्रोग्राम की तरफ भी बढ़ेंगे, सॉल्यूशन उसका मैं आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बीच में छोड़ के जाएंगे तो टॉपिक आपका मिस होने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहले टॉपिक का नाम, प्रॉब्लम का नाम है digit pairs. ठीक है, तो प्रॉब्लम का डिस्क्रिप्शन हमें दिया हुआ है, हमें एन थ्री digit नंबर्स दिए जाएंगे। हमारा टास्क है फाइंड करना बिट स्कोर, सारे उन जो भी हमें नंबर्स दिए जाएंगे उनका सबका बिट स्कोर फाइंड आउट करना है और हमें प्रिंट करने हैं number of pair possible based on this calculated bit score. तो हमें एन नंबर्स दिए जाएंगे, उन एन नंबर्स का हमें बिट स्कोर फाइंड आउट करना है। बिट स्कोर कैसे फाइंड आउट करना है वो हमें आगे दिया हुआ है। ठीक है, तो बिट स्कोर फाइंड आउट करने के बाद हमें कुछ पेयर्स बनाने हैं, वो pair की कंडीशन भी हमें आगे दी हुई है कि हमें pair किस बेसिस पे बनाने हैं। तो हमें बताना है कि कितने ऐसे जो इन्होंने गिवन कंडीशन दी है उस बेसिस पर कितने हम pair गिवन नंबर से बना सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले rule for calculating bit score के बारे में जान लेते हैं। तो from three digit number extract largest digit and multiply by 11, मतलब आपको तीन digit का एक नंबर दिया हुआ है, उसमें से सबसे बड़ी digit जो है उसको आपको एक्सट्रैक्ट करना है, उसकी मल्टीप्लाई आपको करनी है 11 से। इसी की तरह सबसे छोटी बिट को एक्सट्रैक्ट करना है और उसकी मल्टीप्लाई करनी है 7 से। इन दोनों जो प्रोडक्ट जो आपके रिजल्ट आएंगे उन दोनों को आपको ऐड कर देना है, add both the result for getting pairs. ठीक है, तो बिट स्कोर आपको मिल जाएगा। अब बिट स्कोर की एक कंडीशन और है कि bit score should be of two digit. ठीक है, तो मतलब अगर आपका रिजल्ट थ्री digit का आया है तो आपको पहली digit को इग्नोर करते हुए, जैसे इन्होंने दिया simply ignore most significant digit, तो अगर आपका तीन digit का जो स्कोर आ गया आ गया है तो आप इस बिट को इग्नोर कर कर इस बिट को रख लेंगे। जैसे आपका ज़ीरो थ्री टू आ गया है तो ज़ीरो को इग्नोर कर देंगे, या आपका थ्री थ्री वन आ गया है तो आप थ्री को इग्नोर कर कर थर्टी वन जो है वो आपका बिट स्कोर होगा। ठीक है, तो अगर आपका वन digit का स्कोर आ गया है तो आप उसमें ज़ीरो अपेंड कर कर उसको टू digit का, मतलब आपको टू digit का बिट स्कोर लेकर चलना है। तो इसी की तरह से आपको एक एग्जांपल दिया है टू एटी सिक्स, लार्जेस्ट digit इसमें है एट, स्मॉलेस्ट digit है इसमें टू, फॉर्मूला यूज करा eight into eleven, two into seven, one zero two, so we ignore one and the bit score will be nothing but zero two. ठीक है, तो ऐसे ही एक और एग्जांपल दिया वन टू थ्री, लार्जेस्ट बिट इसमें है थ्री और स्मॉलेस्ट है वन, सेम अप्रोच यूज़ करी, हमें टू बिट का स्कोर मिल गया तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हमारा बिट स्कोर फोर्टी हो गया। अब हमें बताया है rule for making pairs from above calculated score, मतलब हमारे बिट स्कोर्स हमें मिल गए, अब हमें पता लगाना है कि कैसे हमें pair उनके डिज़ाइन करने हैं ताकि हम नंबर ऑफ pair बता सकें। तो pair बनाने के लिए कुछ कंडीशन दी हुई है, both bit score should be in either odd position और even position to be eligible to form a pair.
मतलब अगर आप एक बिट स्कोर इसको और इसका अगर pair बना रहे हैं तो दोनों की जो पोजीशन है, जिस पोजीशन पे वो लाई करते हैं, या तो वो ऑड हो या वो इवन हो। यानी कि अगर ये वन पर लाई कर गया, अगर वन पोजीशन पर, तो ये three four three five seven ऐसी पोजीशन पर लाई करनी चाहिए। अगर ये टू पर कर गया तो आप ये भी इवन नंबर पर करना चाहिए, यानी कि टू फोर सिक्स इस तरीके से। उसके बाद pair can only be made if most significant digit are same, यानी कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट जो होगी किसी भी बिट स्कोर की वो अगर सेम है तभी हम pair बना सकते हैं, वरना हम pair नहीं बना सकते, ठीक है। यानी कि अगर वन टू है और वन सेवन है तो इन दोनों का pair बना सकते हैं क्योंकि इसकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट सेम है, ठीक है। और एक कंडीशन और है कि at most two pair can be made from a given significant digit. मतलब अगर आप वन और टू और वन और सेवन का एक pair बना दिया तो आप अगर वन और नाइन आपके पास है तो वन और नाइन और वन और सेवन इन दोनों का एक pair बनाने के बाद आपके टोटल pair कितने हो जाएंगे, टोटल pair हो जाएंगे टू। अब टू pair बनने के बाद आप चाहें तो वन और टू और वन और नाइन, क्योंकि इनकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट सेम है, तो आप चाह कर भी इनका pair नहीं बना सकते क्योंकि एट मोस्ट आप दो pair ही बना सकते हैं किसी भी दो बिट स्कोर को लेकर। अब एन के कंस्ट्रेंट आपको दिए हुए हैं कि 500 से वैल्यू कम होगी या उसके बराबर होगी, ठीक है। इनपुट फॉर्मेट आपको दिया हुआ है, एन एन दिया जाएगा, उसके बाद एन थ्री digit नंबर आपको दिए जाएंगे स्पेस सेपरेटेड। आउटपुट में आपको नंबर ऑफ pair बता देना है मैक्सिमम, ठीक है। टाइम आउट आपको वन दिया है, एक्सप्लेनेशन आपको दी हुई है, सेम आठ नंबर दिए हैं, तीन digit के कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, उनका आपको बिट स्कोर कैलकुलेट कर करवाया है, तो बिट स्कोर ये आया सबका, टू digit का बिट स्कोर है सारे। उसके बाद आपको नंबर ऑफ पॉसिबल pair जो बन सकते हैं, जैसा आप देख सकते हैं फोर्टी और फोर्टी जो है वो इवन पोजीशन पर लाई कर रहे हैं, सॉरी ऑड इंडिसेस पर लाई कर रहे हैं और ऑड इंडिसेस पर लाई कर रहे हैं और उनकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट भी सेम है, तो हम इनका एक pair इनका बना देंगे। अब आपको एग्जांपल के लिए देखिए ट्वेल्व, इलेवन और एटीन, अब इनकी जो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है वो है वन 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 और इवन इंडिसेस पे सब ये लाई कर रहे हैं, तो लेकिन आप इनसे मैक्सिमम दो pair ही बना सकते हैं, ज़्यादा pair नहीं बनाएंगे, तो दो pair इनसे और एक pair इससे, तो टोटल हमारे pair आ गए थ्री, ठीक है। समझ में आ गया आपको? तो ये हो गई इस प्रॉब्लम का पूरा डिस्क्रिप्शन की ये प्रॉब्लम में हमें करवाना क्या चाह रहा है। अब इसको अप्रोच कैसे कर सकते हैं हम, पहले तो एन नंबर ले लेंगे, एन जो भी जितने digit है टोटल काउंट ले लेंगे, उसके बाद एन digit के सारे नंबर्स ले लेंगे। अब यहाँ पर कैच क्या है, आप इनपुट आप इनपुट किस फॉर्मेट में ले रहे हैं वही आपकी बेसिक है। अगर आप उसको इंटीजर फॉर्मेट में ले रहे हैं कि आप सोच रहे हैं थ्री digit के नंबर है, इंटीजर फॉर्मेट में आप उनको स्टोर करा रहे हैं, तब आप उनके बिट से जब बिट मैनिपुलेशन करने जाएंगे तब आपको टिपिकल पड़ जाएगा ये अप्रोच, ठीक है। आपको पहले वाइल लूप लगाकर तीनों बिट को एक्सट्रैक्ट करना होगा, उसके बाद आपको या सबको उसका लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट निकालना होगा। लेकिन आप इजी बनाने के लिए इसको क्या कर सकते हैं, आप इनको स्ट्रिंग फॉर्मेट में, आप इनको स्ट्रिंग फॉर्मेट में स्टोर कराइए, ताकि आप इनका सॉर्ट कर कर, इनको इंडिविजुअली सॉर्ट कर कर आप उसमें से लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट एक्सट्रैक्ट कर सकें। क्योंकि आप सॉर्ट कर देंगे तो जीरोथ इंडेक्स पर आपका स्मॉलेस्ट होगा और सेकंड इंडेक्स पर zero one two second index पर आपका लार्जेस्ट होगा। तो आप इनको एक्सट्रैक्ट कर कर, इनको इंटीजर में पार्स कर कर, इन पर कैलकुलेशन कर कर उसको दोबारा स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन आप वहीं इंटीजर लेंगे तो आपको क्या करना होगा, आपको पहले इनको तोड़ना होगा इंडिविजुअली डिजिट्स में, फिर उसमें से चेक करना होगा कौन सा इनमें से बड़ा है, फिर लार्जेस्ट निकालना होगा, तो वो आपका कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, ठीक है। भले ही वो ऑप्टिमाइज्ड कोड होगा लेकिन आपका कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके कंस्ट्रेंट जो है वो 500 हैं, तो आप ऑप्टिमाइज करने की जगह आप कोड को सिंपल करना शुरू करिए, क्योंकि आप छोटे प्रोग्राम को कम टाइम देंगे तभी तो आप बड़े प्रोग्राम को ज़्यादा टाइम दे पाएंगे। अगर आप इसमें ही सारा टाइम निकाल देंगे तो आप आगे वाले प्रोग्राम्स में कैसे टाइम देंगे, ठीक है। तो आप अगर ऑप्टिमाइज़ करना चाहते हैं तो आपके लिए बिल्कुल फ्री है, आप कोई दिक्कत नहीं है, उसमें ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इनको सॉर्ट करिए और स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट digit फाइंड करके जल्दी से मैनिपुलेशन कर कर उसको स्टोर कर दीजिए। आप स्टोर करने के बाद स्ट्रिंग में स्टोर करेंगे तो उससे क्या फ़ायदा होगा, स्ट्रिंग में स्टोर करने से आप उनके जीरोथ इंडेक्स पर जल्दी सर जा सकते हैं। लेकिन आप वहीं इंटीजर फॉर्मेट में बात करेंगे तो आप उनके जीरोथ इंडेक्स पर नहीं जा सकते, आपको उसको ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो बस यही बात है कि आप उनको स्ट्रिंग में करिए और उसके बाद जीरोथ इंडेक्स वाले कर कर, ताकि आप मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट पर वर्क कर सकें। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट के लिए हम ये कर सकते हैं कि हम एक इवन एरे बना लेंगे, इवन इवन फ्रिक्वेंसी का एरे, मतलब कौन सी digit कौन सी फ्रिक्वेंसी। अब फ्रिक्वेंसी कैसे आप करेंगे, देखिए हमें पता है हर digit जो है वो ज़ीरो से लेकर नाइन तक वेरी करती है, यानी कि ज़ीरो से लेकर नाइन के बीच में ही कोई digit होगी, कोई भी digit टेन इलेवन ऐसा नहीं हो सकती, ज़ीरो से लेकर नाइन तक ही वेरी करेगी, ठीक है। तो ये बात हो गई। तो हम एक इवन फ्रिक्वेंसी का एक एरे ले लेंगे, एक ऑड फ्रिक्वेंसी का एरे ले लेंगे। अब इनका साइज़ क्या होगा, इनका साइज़ होगा टेन, क्योंकि ज़ीरो से लेकर नाइन तक जो है वो टेन है। तो हम कांस्टेंट साइज़ का दो एरे लेने वाले हैं, ठीक है। कांस्टेंट साइज़ का एरे लेंगे, उसके बाद हम हम एक एक कर कर सारे बिट स्कोर पर जाएंगे और जो भी जीरोथ इंडेक्स पर जो भी करेक्टर होगा उसकी फ्रिक्वेंसी को हम अपडेट कर देंगे, ठीक है। अपडेट कर देंगे, अपडेट कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा इवन फ्रिक्वेंसी, जैसे ज़ीरो पर इवन फ्रिक्वें इवन इंडिसेस पर ज़ीरो के कितने नंबर आए हैं, ऐसे ही वन इंडिसेस पर ज़ीरो के कितने नंबर आए हैं, इस तरीके से हम करते चले जाएंगे, ठीक है। इवन का सेम हम काम करेंगे ऑड का। अब हम क्या देखें, अब हम क्या देखेंगे, देखिए अगर इवन इंडिसेस पर ज़ीरो के एक pair बना है, लेकिन इवन इंडिसेस पर ज़ीरो से दो pair बन रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, हम इवन इंडिसेस को कंसीडर करेंगे क्योंकि हमें pair जो बनाने हैं वो मैक्सिमम बताने हैं। तो ठीक है, तो हम मैक्सिमम इन इवन इंडिसेस और ऑड इंडिसेस दोनों को कंपेयर कर कर उनका मैक्सिमम को एक्सट्रैक्ट कर कर उस पर वर्क करने वाले हैं, ना कि हम किसी को भी इंडिविजुअली सिलेक्ट करेंगे। तो हम उन दोनों में से जो भी मैक्सिमम होगा उसको एक्सट्रैक्ट कर कर उस पर वर्क करेंगे और नंबर ऑफ pair बना लेंगे। अब हम यहाँ पर क्या चेक करेंगे, अगर इन दोनों में से जो मैक्सिमम है अगर वो थ्री या थ्री से बड़ा नंबर आता है तो हम डायरेक्ट टू ले लेंगे, क्योंकि हम मैक्सिमम जो pair बना सकते हैं वो टू बना सकते हैं। और अगर वो टू आता है तो हम अपना n into n minus one divided by two वाला फॉर्मूला लगा देंगे। अगर आप डायरेक्ट चाहें तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं कि आप टू के लिए अलग से दे दें, वन के लिए अलग से दे दें, जीरो के लिए अलग से दे दें, लेकिन आप इसको कंबाइन कर सकते हैं क्योंकि हमें पता है, जैसा हमने TCS MockVita 1 में भी देखा था कि किसी भी अगर आपको pair बनाने हैं तो n into n minus one divided by two का फॉर्मूला यूज़ होता है उसके लिए। तो आपके नंबर ऑफ pair मिल जाते हैं आपको उस पर्टिकुलर एन की वैल्यूज़ पर। तो सेम अप्रोच आप यूज़ करेंगे और आपको टोटल pair मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं और प्रोग्राम में देखते हैं हमने करा क्या है। हमने एन लिया है, उसके बाद हमने एक एरे इनिशियलाइज कर कर हमने उस वैल्यू को आ, हमने डायरेक्ट स्टोर करने की बजाय हमने क्या करा है, हमने बिट स्कोर को स्टोर करना शुरू करा, क्योंकि हम डायरेक्ट स्टोर करते फिर बिट स्कोर को अलग से करते तो मेमोरी वेस्टेज होता। तो हमने डायरेक्ट कैरेक्टर एरे में एक तोड़ा है, जो भी इनपुट आएगा उसको हमने करेक्टर एरे में तोड़ा, उसको हमने सॉर्ट करा, स्मॉल फाइंड आउट करा एक्सट्रैक्ट करके जीरोथ इंडेक्स पर, फिर हमने लार्ज फाइंड आउट करा टू इंडेक्स पर, फिर हमने टेम्प एक वेरिएबल ले लिया जिसमें हमने बिट स्कोर को कैलकुलेट करा, integer dot to string large into eleven plus small into seven, जो हमें फॉर्मूला दिया हुआ था। ठीक है, तो उसके बाद हमने चेक करा क्या टेम्प की जो जो हमारा रिजल्ट आया उसकी लेंथ क्या थ्री है, अगर थ्री है तो हम उसमें से वन को इग्नोर कर देंगे सब स्ट्रिंग के यूज़ से, अगर उसकी इंडेक्स वन है तो हम उसमें ज़ीरो अपॉइंट कर देंगे, लीडिंग ज़ीरो एक ऐड कर देंगे। ठीक है, और अगर ज़ीरो वन या थ्री में से कुछ नहीं है यानी कि टू होगी तो हम एज it is उसको स्टोर कर देंगे। तो अब यहाँ से इस प्रोग्राम से, इस पॉइंट ऑफ कोड से, इस ब्लॉक ऑफ कोड से हमें बिट स्कोर मिल गए सारे इंडिविजुअली। ठीक है, उसके बाद हम पेयर्स को ज़ीरो करेंगे, हम इवन और ऑड इंडिसेस का एक एरे बनाएंगे जो कि कॉन्स्टेंट साइज का होगा यानी कि टेन साइज का होगा। उसके बाद हम ज़ीरो से लेकर एन तक हर एक को चेक करेंगे और ज़ीरोथ इंडेक्स पर जो भी करेक्टर होगा उसकी फ्रिक्वेंसी को हम इंक्रीज कर देंगे। ठीक है, इंटीजर डॉट पार्सेंट मतलब इंटीजर में हम उसको कन्वर्ट कर कर और उस इवन फ्रिक्वेंसी कर दिया हमने प्लस टू इसलिए करा है क्योंकि हम सिर्फ इवन फ्रिक्वेंसी पर वर्क करते हैं यानी कि जीरो टू फोर इस तरीके से। फिर हम वन से लेकर एक लूप चलाएंगे और टू से इंक्रीज करेंगे तो वो सारी ऑड फ्रिक्वेंसीज की मैच हो जाएगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम कांस्टेंट एक और लूप चलाएंगे जीरो से लेकर टेन तक और उन इवन फ्रिक्वेंसी और ऑड फ्रिक्वेंसी में से जो भी मैक्सिमम हो जाए, जैसे मैंने आपको बताया, तो मैक्सिमम को मैं फ्रिक्वेंसी में लूँगा, मैं चेक करूँगा अगर उसकी वैल्यू थ्री से छोटी है तो pair में frequency into frequency minus one divided by two का फॉर्मूला लगाकर ले लूँगा। अगर मैं थ्री फ्रिक्वेंसी जो आई है वो थ्री या थ्री से बड़ी है तो उसमें डायरेक्ट टू प्लस कर दूंगा, क्योंकि मैक्सिमम हम टू ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस पूरी कोड को कंप्लीट, इस पूरी प्रोसेस को करने के बाद मैं सिंपल प्रिंट कर दूंगा जो भी मेरे पेयर्स आएंगे। तो इसको एक बार एग्जीक्यूट भी कर कर देख लेते हैं कि ये मेरे को ठीक आउटपुट दे रहा है या नहीं। वैसे तो मैंने आपको एक्सपेक्ट एक्सेप्टेड सॉल्यूशन ही दिया है, लेकिन फिर भी आपकी सेटिस्फेक्शन के लिए मैं दिखा देता हूँ कि मेरा ये आउटपुट ठीक दे रहा है। तो कित-, क्या इसको आउटपुट देना था, इसको आउटपुट देना था थ्री और मेरा आउटपुट भी थ्री आया है। तो ठीक है, समझ में आ गया आपको ये अप्रोच, ये बेसिक मैंने कोड यूज़ किया था अपने सॉल्यूशन के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट में मुझे बताइए इसमें भी आपको कोई दिक्कत आई हो, मैं उसको रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपको मेरी वीडियोस और मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस में भी हम mockvita के और प्रॉब्लम्स के ऊपर डिस्कस करेंगे। हम डी एस, एल्गो, काफ़ी सारे कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग वर्ल्ड के ऊपर डिस्कस करते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।